हुआ है मैं हुआ रंजन सर्मा और आप देख रहे हैं रंजन सर्मा ब्लोगर के नाम से चैनल एक नए वीडियो के साथ मैं फिर से आपका स्वागत करता हूं इस चैनल पर आप देख सकते हैं आज मैं महर्शी आश्रम का गेट नमबर वन के पास एंट्री किया यहां पर काफ संक्य में यहां बंदर भीड लगी और इतनी सारे बंदर हैं जो क्या क्या खा रहे हैं देख सकते हैं एक इकठे में हो करके बंदरों के भीड लगी है आपस मैं कैसे जगड़े कर रहे हैं और एक दूसरे के साथ रोटी खाने के लिए छिनने का प्रयास कर रहे हैं आप भी तरहासरिबाद ले सकते हैं क्योंकि कहा गया ऐसा कहा गया कि बंदर जो है भगवान का रूप है जैसे के रमयान में राम जी को रावन पर विजय पाने के लिए इन बंदरों नहीं साथ दिया था इसी वज़े से कहा गया है कि बंदर जो है भगवान का रूप है आप भी चाह यहां तो देख करके इतना खुबशूरत लग रहा है नजारा कि इनकी तो भील लगी विया अगर एक बार में अगर किसी को पर अटेक कर दें तो डर कर भाग जाएगा देख रहे हैं जो आपको लोकेशन दिखाई दे रहा है नुएडा का सेक्टिक सचार में महर्सी आस्रम क अगर के लिए कई जगा से लोग आते हैं गुडगाओं से दिल्ली से नुवेडा को यहां पर आते हैं यहां पर कितनी बंदरों के भील लगी है कैसे खाने के लिए पेचैन है यह दो चार बंदर यहां पर पानी पीने को इनको मिल रहा है मेर्सी आसरम के अंदर में लोगों ने कुछ इनको पानी पीने का खाने का विवस्ता भी कर रहा है हर एक बंदर ने अपने बच्चों को पीट पर लेगा कैसे ढो रहे हैं आप देख सकते हैं कैसे इन लोग आपस में इंजवाय कर रहे हैं यह अपिकन सारे भीड लगा रहे हैं बंदर ने खल्बली मचिँ हूँ है कि ऐसा लाग रहा इनको खाते हो मिलता यह बैसे तो बंदर जुक हैं जंगल में फल कर राजा होते हैं जो फलो को खाना ज्यादा मसूर करते हैं फालो को जाना खाना पस्मिन करते हैं पर इनको रोटी जावल कुछ भी देते हैं खा सकते हैं, यहां देख सकते हैं कितने सांथी से बैठे हुए हैं, खाने के बाद उनका पीट भर गया, ऐसा लग रहा है कि इनको कभी भूख लगेगी नहीं, पर अंति इसको भूख तो ऐस खाने के बाद ही आराम कर रहा है रोट पर देख सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूं कैमरे को स्विच कर देख सकते हैं सारे बंदरों ने खाना खाने के बाद यह सारे रोट को बैठ गये हैं फिर भी हाला कि कुछ बंदर और यहां दिख रहे हैं मैं उनके नजदिक नहीं ज नहीं कर रहा है मैं जुम करके दिखा रहा हूं आपको कि इन बंदरों ने खाना खाने का कोशिद कर रहे हैं बाकी सभी बंदर जो हैं दिख रहे हैं रोट को पर घुम रहे हैं ब्रह्मन कर रहे हैं महरसी आस्रम सेक्टर 104 में है जो कि गेट नंबर एक से एंट्री करते ही आपको जो है रोड दिखाई देगा और यहां पे कई सारे बंदर दिख रहे हैं और इसके बाद जो है आप इसी रोड से आगे बढ़ते जाएंगे तो महरसी आस्रम के अंदर में सिव मंदिर और हनुमान जी का मूर्ती है वहां पे आप जाकर दर्सन क कर सकते हैं वहला कि मैं आपको नेक्स वीडियो जब मैं कभी बनाऊंगा इस पार्ट का महरसी आस्रम का तो मैं नेक्स वीडियो में आपको उसके बारे में बताऊंगा मंदिर कहां पे हैं जैसा कि आप देख सकते हैं इससे पीछे अगर हम आते हैं तो महरसी आस्रम का जो ह सभे 8 बंज तक 8 तक duty करते हैं जी जी करते हैं अच्छा और आपके shift कैसे क्या होती है ए श्व बीषिट है मताय सभे 8 बंज तक करते हैं पो ईनका धिटक होता एक मैं होता है एक बीषिट बीषिट एसरी अब इनका सभय बूझीए करते हैं अब मैं वापस फिर से मैं इन बंदरों के बीच में इनका सरदार को दिखाने वाला हूं इन बंदरों के बीच का सरदार को होते हैं जैसा मुझे प्रतीत हो रहा है कि यह जो बंदर है इन सभी बंदरों का सरदार है मैं इन बंदर के बच्चों को दिखा हूँ, देखिए पेड़ को उपर बैठ करके कैसे खा रहे हैं, यह जो है बंदरों का सरदार दिख रहा है, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि सरदार यही है, आप देख सकते हैं, आजा, खाना नहीं तो घास भी खाता है, देख रहे हैं क इस ट्रिक्टर 300 लोटस परता है, जो कि महरसी के जस्ट अपॉजिट में बिल्डिंग दिख रही है, यह महरसी आसरम का जमीन है, यहाँ पर यह सारे जमीन जो है महरसी आसलम के अंदर में आता है यह जो महरसी आसलम का गेट नमबर वन है यह रहा महरसी आसलम का गेट नमबर वन जहां पर लिखा है महरसी वेद विज्ञान विद्यापिट यह महरसी आसलम का गेट नमबर वन है हलाकि महरसी आसलम के अंदर में टोटल स्थाथ गेट है पर गेट नमबर एक यहां से एंट्री होती है इसके जस्ट गेट से एंट्री होते ही आप अगर आगे की और बढ़ते हैं तो आपको इस रोट से आगे गेट नमबर टू मिलता है ऐसे करके गेट नमबर टू, थ्री, 4-5 करके साथ टोटल गेट हैं यहां से एंट्री करने का बाद ही जो हैं यहां पर कई सारे बंदर दिखाई दे रहें जिन्होंने की जो कि सारे खाना खा करके अब अपना पानी पीरे और अपना गहास पे खेल रहे हैं कुद रहे हैं पेड़ पे उचल रहे हैं तो बस आज झाल